नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S Government Exam Prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे Daily Current Affairs में 4th August 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPUSI, Delhi police and PET के साथ साथ अदर स्टेट सर्विसेज के एग्जाम के लिए भी यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। Now we have to discuss about national affairs. राष्ट्रीय मामलों में Indian Bank sign MoU with SINE IIT Bombay to fund MSME startups, यानी Indian Bank ने एमएसएमई स्टार्टअप के वित्त पोषण के लिए साइन और IIT Bombay से करार किया है, यानी आई IIT Mumbai से करार किया है। तो इस तरह से सार्वजनिक क्षेत्र के Indian Bank ने किसके लिए स्टार्टअप और सूक्ष्म लघु एवं मझोले उपक्रम, जिसे क्या कहेंगे, मीडियम या एमएसएमई कहा जाता है, यानी micro small and medium enterprises. तो इसके लिए यह जो है साइन का मतलब क्या होता है ये भी ध्यान रखेंगे, SINE यानी society for innovation and entrepreneurship. तो इस तरह से साइन, IIT Mumbai और Indian Bank के बीच में यह MoU हुआ है। तो this initiative is part of banks Ind spring board for financing startup scheme, यानी यह पहल बैंक की Ind spring board for financing startups योजना का ही यह पार्ट है। तो इसका मकसद ही है कि एमएसएमई तथा स्टार्टअप को और अधिक इंपावर बनाना। तो under this financial assistance will be provided to them by the bank and incubation facilities will be provided by SINE and IIT Mumbai या IIT Bombay. The bank said in a statement that it will provide loan up to 50 crore to startup for the purchase of machinery, equipment or the meeting working capital requirement. तो बैंक ने यह भी कहा है कि वह स्टार्टअप को मशीनरी उपकरण की खरीद या कार्यशील पूंजी को जरूरत पूरा करने के लिए 50 करोड़ रुपए तक का वह कर्ज भी उपलब्ध कराएगी। तो ये भी ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण है। Indian Bank 1907 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके संस्थापक थे S R M M Ramaswamy Chettiar और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वह चेन्नई में है, तमिलनाडु के। और इसके जो सीईओ एमडी पदमजा चुंदरू हैं, ये भी पॉइंट याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं prime minister Narendra Modi to invite Indian Olympic players to the Red Fort on August 15। दोस्तों इस बार के स्वतंत्रता दिवस पर यानी लाल किले की प्राचीर से भारत के प्रधानमंत्री संबोधित करेंगे। इसके साथ साथ भारतीय ओलंपिक खिलाड़ियों को भी मुख्य अतिथि के रूप में उन्होंने बुलाया है। तो इस तरह से इस बार मुख्य अतिथि कौन होगा? ओलंपिक खिलाड़ी। इस तरह से भी प्रश्न हो जाएगा कि इस बार के स्वतंत्रता दिवस पर यानी 15 अगस्त को किसे जो है मुख्य अतिथि के रूप में प्रधानमंत्री ने आमंत्रित किया। तो टोक्यो ओलंपिक चल रहा है, भारत ठीक-ठाक प्रदर्शन कर ही रहा है। अभी तक 3 पदक वह जीत चुका है, जिसमें 2 कांस्य और 1 रजत पदक। तो इसी बीच प्रधानमंत्री जी ने बड़ा ऐलान किया है कि वह 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस पर आमंत्रित करेंगे, उन लोगों को बुलाया है। तो इस बार के टोक्यो ओलंपिक में 228 सदस्यों का दल भेजा गया है, यानी कह सकते हैं कि 228 members has been sent from the India for the Tokyo Olympics। और भारत के खिलाड़ी 18 Indian player are participating in 18 sporting event, यानी भारतीय खिलाड़ी 18 खेलों में वह भाग ले रहे हैं, जबकि 30 अधिक खेलों पर की जा रही है प्रतियोगिता ओलंपिक गेम। तो टोक्यो 2020 के लिए भारतीय ओलंपिक दल में 18 खेलों के 127 पार्टिसिपेंट इसमें गए हुए हैं। तो इस तरह से यह भी पॉइंट ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स में। Malaysian PM refuses to resign, यानी मलेशिया के प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा देने के लिए इनकार कर दिया है। तो Malaysian prime minister Muhyiddin Yassin has refuse to resign from his post after a K8 withdraw support and he said that he would prove this majority in parliament next month. उन्होंने ये कहा है कि वह अगले महीने संसद में बहुमत सिद्ध करेंगे, इसलिए वह त्यागपत्र नहीं देंगे। After a meeting with King Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah, यानी यह मलेशिया के सुल्तान हैं, राजा। तो शाही महल में शाह सुल्तान अब्दुल्ला सुल्तान अहमद शाह के साथ बैठक के बाद मुहिउद्दीन ने राष्ट्रीय प्रसारक को बताया कि शाही घराने ने उन्हें सूचित किया है कि सत्तारूढ़ गठबंधन से 8 सांसद ने उनसे समर्थन वापस ले लिया है। तो दोस्तों, the largest party in the coalition is the United Malay National Organisation, U M N O, याद रखना यू एम एन ओ इस पार्टी का नाम है। इसमें 38 एमपी यानी 38 सांसद हैं, जिसमें से 8 निकल गए हैं, जिसकी वजह से ये इनकी सरकार अल्पमत में आ गई है और इन्हें जो है त्यागपत्र देना बनता है। लेकिन यह रिफ्यूज कर दिया है इन्होंने। इन्होंने कहा है कि वो नेक्स्ट मंथ में विश्वास मत हासिल करेंगे। दोस्तों, 2018 में चुनाव जीतने वाली पूर्व सुधारवादी सरकार गिरने के बाद 2020 से मुहिउद्दीन ने सत्ता संभाली थी। तो इस तरह से जो है पार्टी ने यू एम एन ओ और अन्य दलों के साथ मिलकर बेहद कम बहुमत से सरकार बनाई थी, तो इसीलिए यह सरकार गिरने की कगार पर है।
और थोड़ा सा मलेशिया के बारे में आइए देख लेते हैं। तो यह वेस्टर्न मलेशिया है, यह ईस्टर्न मलेशिया है, सबाक और सारावाक यह स्टेट इसमें पड़ेंगे। यहीं पर ब्रुनेई एक देश है जिसकी कैपिटल है बंदर सेरी बेगवान। और इधर आप देख रहे हैं इंडोनेशिया, ये बोर्नियो द्वीप है। तो यह सारावाक और सबाह प्रांत किसके हैं? मलेशिया के हैं। यहीं पर मलेशिया की सबसे हाईएस्ट पीक माउंट कीनाबालू, यहाँ कोटा कीनाबालू भी जगह है और माउंट कीनाबालू यहीं पर है, 4100 मीटर इसकी हाइट है। दोस्तों यहाँ पर टिन के लिए यहाँ पर घाटी है किंटा घाटी, याद रखिएगा Kinta valley is famous for tin, याद रखेंगे टिन मिनरल के लिए जानी जाती है। और यहीं पर देख रहे हैं ना सिंगापुर है, ये बीच में जोहोर स्टेट है, याद रखना जोहोर बारू, देख रहे हैं ना जहां जोहोर बहारू, तो Johor state is separate to Singapore and Malaysia. और यहीं पर एक और स्टेट है, इसका नाम है Malacca state, which is separate to Malaysia and Indonesia. ये सुमात्रा द्वीप है ना, तो इस तरह से यह देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है स्टेट ऑफ मलक्का, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। ऊपर साउथ चाइना सी है, स्पार्टले आइलैंड है, ये सब बड़े विवादित द्वीप हैं। इस पर चाइना, साउथ चाइना सी पे पूरी तरह से ये सारे देश चाइना से नाराज रहते हैं, चाहे वो फिलीपींस हो, चाहे वो ब्रुनेई हो, चाहे वो मलेशिया हो। इस तरह से देख रहे हैं ना साउथ चाइना सी यहां तक फैला हुआ है। और इधर आप देख सकते हैं ये थाईलैंड इसको टच कर रहा है, और इधर ये देख सकते हैं इंडोनेशिया भी टच कर रहा है, ब्रुनेई भी टच कर रहा है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी में, पर्यावरण पारिस्थितिकी में Record ice melting event in Greenland. Greenland में रिकॉर्ड बर्फ पिघलने की घटना हुई है। तो इस तरह से ग्लोबल वार्मिंग का असर दिखने लगा है दोस्तों, जलवायु परिवर्तन का असर, और यही हाल रहा तो धीरे-धीरे समुद्र का तल बढ़ता जाएगा और बहुत सारे देश जो तटीय क्षेत्रों में बसे हुए हैं एंड आइलैंड, वह डूब जाएंगे। तो यह तापमान बढ़ने की वजह से, टेम्परेचर इंक्रीज होने की वजह से यह आइस मेल्ट हो रही है। तो यहां तक कि एक ही दिन में इतनी बर्फ कहा जा रहा है पिघल गई कि उतने में फ्लोरिडा, ये कहाँ है, अमेरिका का प्रांत है, तो फ्लोरिडा प्रांत के बराबर इलाके में 2 इंच तक पानी भर सकता है। तो according to the report polar portal, the site of Arctic climate researcher since July 27, at least 9.37 billion tons of ice has been melting here every day. सोचिए प्रत्येक दिन पिघल रही है। और इस बार जो है गर्मियों में यह ट्वाइस हो गया है, दुगना हो गया है इसका औसत। तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहां पर दिया गया है 2020 से 21 के बीच का और 1981 से दो, 2010 के बीच में, तो कितनी तेजी से यह मेल्टिंग बढ़ रही है। तो यह आने वाले दिनों में भयावह स्थिति हो जाएगी। तो वहीं डेनमार्क के मौसम विज्ञान की रिपोर्ट है कि ग्रीनलैंड में तापमान 20 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था, जो गर्मियों के जो एवरेज टेम्परेचर है उसका ट्वाइस है, यानी दुगना है। तो इस तरह से 28 जुलाई को बढ़े हुए तापमान के कारण सिक्स साल 1950 के बाद तीसरी बार एक दिन में इतना नुकसान हुआ है। तो इस तरह से 1990 के बाद से यहाँ हर साल बर्फ पिघल रही है। Twenty first century has been more rapid melting than ever earlier, यानी कह सकते हैं कि 21वीं सदी में पहले की तुलना में ज्यादा गति से देखी जा रही है। तो यह रिपोर्ट बता रहे हैं कि पिछले दो सालों से ज्यादा यह घटना घटित हो रही है। और apart from Antarctica, Greenland is the only permanent ice layer on earth which is spread over 1.7 million square kilometre. तो इस तरह से 17 लाख स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। Ice from Greenland and Antarctica makes up 99% of the earth fresh water but is melting rapidly due to climate change. तो इस पर ध्यान देना होगा। ऐसा कहा जा रहा है अगर नहीं ध्यान दिया गया तो यह स्थिति भयावह होगी। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट स्कीम में। आज हम बात करेंगे सुगम्य भारत अभियान की। सीधे सीधे पूछ लेगा कि सुगम्य भारत अभियान का संबंध किससे है। तो this campaign was launch by the Prime Minister of India on 3rd December 2015 on the occasion of International Day of Person with Disability, यानी व्यक्तियों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस, यानी विकलांग व्यक्तियों के, और यह जो अभियान है विकलांग व्यक्तियों के लिए ही चलाया गया है। तो Accessible India campaign is nation wide campaign launch by the Department of Empowerment of Persons with Disabilities, Ministry of Social Justice and Empowerment to provide universal access to person with disabilities. यानी यह देशव्यापी अभियान है विकलांग व्यक्तियों के लिए। यानी अब इसमें क्या इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव्स है, तो main objective of the campaign is to provide equal opportunity, यानी समानता का अधिकार, आर्टिकल 14 क्या कहता है, एंड सेल्फ रिलायंट, यानी आत्मनिर्भर life to the persons with disability to ensure their participation in all walk of life. यानी कह सकते हैं कि सभी क्षेत्रों में भागीदारी के लिए समान अवसर एवं आत्मनिर्भर जीवन प्रदान करना, इसीलिए यह अभियान कैंपेन चलाया गया है। तो Accessible India campaign focus on developing an accessible physical environment, transport, information and communication ecosystem, इन सब पर ध्यान दिया जा रहा है। With a strong commitment to the socio-economic transformation of persons with disabilities, the government of India is striving to create mass awareness for universal access. तो यह जो है महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। और इसमें सारे पॉइंट यह 2016 में चेंजेज किया गया। 1995 का जो एक्ट था किसके लिए, विकलांग right to the person with disability act 2016 में, इसको संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन का हस्ताक्षर करता भी है भारत। तो इस तरह से उसके आर्टिकल 9 के तहत लोगों को सुविधाएं मुहैया कराई जा रही हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों various national international personality news में। Mini Ipe को LIC का MD नियुक्त किया गया है। दोस्तों इसका आईपीओ भी आने वाला है। तो Mini Ipe has taken over as the managing director of Life Insurance Corporation of India, which is preparing to bring the country's biggest IPO. यह बड़ा आईपीओ लाने वाला है, उसके पहले यह नियुक्ति की गई है। तो Mini Ipe was appointed as the MD of LIC on 5th July 2021 through a notification from the government of India, जो कि उन्होंने 2 अगस्त को ज्वाइन किया। तो इस तरह से उन्होंने विपिन आनंद की जगह यह कार्यभार संभाला है। और LIC में 4 MD होते हैं, there are 4 MD post in LIC। इसके, इनके अलावा जो है मुकेश कुमार गुप्ता हैं, राजकुमार हैं, सिद्धार्थ मोहंती अन्य MD हैं। और दोस्तों थोड़ा सा इन बात जान लीजिए LIC के बारे में। 1956 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसका फाउंडर है और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है पुस्तकें एवं पुरस्कारों में, यानी बुक्स एंड अवार्ड्स में। Indian American Natasha Perry named in the list of most talented student in the world, यानी दुनिया की सबसे प्रतिभाशाली छात्रों की सूची में शामिल हुई भारतीय अमेरिकी मूल की नताशा पेरी, मात्र 11 ईयर ओल्ड हैं। 84 कंट्रीज के 19,000 स्टूडेंट में से इनको चुना गया है। तो जॉन्स हॉपकिंस सेंटर के अनुसार टैलेंटेड यूथ CTVY के लिए बाल्टीमोर मैरीलैंड में जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी का यह एक पार्ट है। तो यहां पर इनको जो है चुना गया है। इसमें अमेरिका के भीतर सभी 50 अमेरिकी राज्यों से पुरस्कार विजेता आते हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। इंडस इंड बैंक आरबीआई द्वारा एजेंसी बैंक के रूप में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एजेंसी बैंक के रूप में लिस्टेड हुई है। तो private sector IndusInd Bank said that the Reserve Bank of India has listed it to act as an agency bank to facilitate transaction relating to government businesses. यानी अब इससे क्या लाभ मिलेगा? अब यह सरकारी व्यवसायों से संबंधित लेन देन की सुविधा के लिए इसे एजेंसी बैंक के रूप में इसे सूचीबद्ध किया गया है। तो इस तरह से IndusInd Bank said this would strengthen its presence in the public sector, यानी अब सरकारी क्षेत्र में उसकी जो प्रेजेंस है वह मजबूत होगी। The announcement was made following a recent RBI guideline under which scheduled private sector bank were authorized as agency banks to conduct government businesses. तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि आरबीआई के दिशा निर्देश के बाद यह घोषणा की गई है। With this, IndusInd Bank has joined the select few private bank in the country to conduct general banking business on Behalf of the central and state government, यानी केंद्र और राज्य सरकार की ओर से सामान्य बैंकिंग व्यवसाय के लिए देश के कुछ चुनिंदा निजी बैंकों में यह शामिल हो गया है। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसके लिए। और याद रखना इंडस इंड बैंक के बारे में, इसके सीईओ हैं सुमंत कतपालिया हैं और इसका हेडक्वार्टर पुणे में है। हिंदुजा ग्रुप इसके मालिक हैं, ऑनर, और इसके संस्थापक एसपी हिंदुजा थे। 1994 में मुंबई में इसकी स्थापना की गई थी। इसकी टोटल ब्रांचेस 2015 हैं, याद रखिएगा। अब स्पोर्ट न्यूज में आते हैं। पैरालंपिक कंटिंजेंट थीम सॉन्ग कर दे कमाल तू लॉन्च्ड ऑनलाइन, यानी पैरालंपिक दल का थीम गीत कर दे कमाल तू ऑनलाइन लॉन्च हो गया है। और इसको किसने लॉन्च किया? यहां पर स्पोर्ट मिनिस्टर कौन है? Anurag Thakur. Launch the theme song of the country's Paralympic team कर दे कमाल तू online. This song is sung by दिव्यांग क्रिकेटर संजीव सिंह, यानी दिव्यांग क्रिकेट खिलाड़ी संजीव सिंह ने गाया है और इसको music has also been given in it, इन्होंने इसका संगीत भी दिया है। और यह the Paralympic Committee of India had suggested a disabled player to compose a song. तो इस तरह से ये भी पॉइंट याद रखेंगे। और इसमें भारत इस बार सबसे बड़ा पैरा एथलीट का दल भेज रहा है, जिसमें 9 खेलों के 54 पैरा खिलाड़ी शामिल होंगे। और पैरालंपिक गेम जो टोक्यो में 24 अगस्त से शुरू होंगे। और रियो ओलंपिक में इससे पहले जो हुआ था 2016 में भारत ने 2 gold, 1 silver and 1 bronze medal, यानी 4 मेडल जीते थे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Alexander Zverev wins gold medal in men's single tennis in Tokyo Olympic. दोस्तों जैसा कि कुछ दिन पहले ही हमने बताया था, गोल्डन स्लैम का सपना टूट गया। किसका? नोवाक जोकोविच का। इवन वो कांस्य पदक भी नहीं जीत पाए। तो इस तरह से जर्मनी के चौथे वरीयता प्राप्त अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने टोक्यो ओलंपिक का पुरुष एकल खिताब जीत लिया है। इस तरह से उन्होंने गोल्ड मेडल प्राप्त किया। तो सेमीफाइनल में वर्ल्ड नंबर 1 सर्बिया के नोवाक जोकोविच को हराने वाले ज्वेरेव ने स्वर्ण पदक जीता है। और इस तरह से इससे पहले स्पेन के पाब्लो बुस्ता कैरेनो ने वर्ल्ड नंबर 1 सर्बिया के नोवाक जोकोविच को हराकर एकल कांस्य पदक जीता, तो उनको कांस्य भी नसीब नहीं हुआ। अब बढ़ते हैं दोस्तों, boxer Lovlina Borgohain lost to current world champion Busenaz Surmeneli in women's boxing of Tokyo Olympic. यानी टोक्यो ओलंपिक 2021 की महिला मुक्केबाज में बाजी में बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन मौजूदा विश्व चैंपियन बुसेनाज सुरमेनेली से हार गई हैं। आज जो है हम लोगों ने आशा की थी कि यह गोल्ड मेडल जीतेंगी, सेमीफाइनल में हराकर वह फाइनल में पहुंचेंगी। हालांकि कुछ बहुत कुछ कांस्य पदक वह जीत चुकी हैं। तो भारत की लवलीना बोरगोहेन 69 किलोग्राम, ये भी बहुत बार एग्जाम में आया है कि किस कैटेगरी के अंतर्गत आएंगी, 69, 51, तो इस तरह से 69 किग्रा की कैटेगरी में यह कांस्य पदक से ही भारत को संतोष करना पड़ा है। तो इस तरह से सेमीफाइनल में वह 5-0 से हार गई हैं तुर्की बैक जो विश्व चैंपियन है बुसेनाज सुरमेनली से। तो इस तरह से लवलीना बोरगोहेन भारत की केवल तीसरी बॉक्सर बनी है जिनके नाम ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीतने का कमाल दर्ज है। तो इस तरह से यह बॉक्सिंग में भारत को मेडल दिलाने वाली दूसरी महिला है। इससे पहले मैरी कॉम ने जीता था, इस बार हालांकि वो भी खाली हाथ वापस आई। अब बढ़ते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में कल शिवाजी महाराज की चर्चा किया था, छत्रपति शिवाजी महाराज, आज उन्हीं के पुत्र संभाजी के बारे में करेंगे। तो इनका जन्म 1657 में 14 मई को पुरंदर किले में हुआ था और बड़ा शुरू में कठिनाई भरा जीवन था। दो वर्ष में ही इनकी माता का देहांत, सईबाई का देहांत हो गया था, इसलिए संभाजी का जो पालन पोषण है उनकी माँ जीजाबाई ने किया था। और संभाजी महाराज को छवा के नाम से भी जाना जाता था। छवा का अर्थ ही होता है शेर का बच्चा, मराठी इसका मीन्स है cub, that is child of lion इसे कहा जाता था। और बहुत ही जबरदस्त इनको इनकी शिक्षा दीक्षा बहुत अच्छे से कराई थी। चौदह वर्ष में ही इन्होंने किताबें लिख दी थी और संस्कृत के अलावा आठ भाषाओं का इन्हें ज्ञान था। संभाजी के एक भाई राजा राम छत्रपति भी थे जो कि सोयराबाई के पुत्र थे, तो सौतेले भाई थे। हालांकि जब छत्रपति शिवाजी के बाद इनकी मां चाहती थी कि राजा राम ही जो है गद्दी पर आए, लेकिन फिर बाद में उनको पता चला संभाजी को, तो इन लोगों को बंदी बना करके उन्होंने अपना राज्याभिषेक किया। और संभाजी का विवाह येसुबाई से हुआ था। इनके पुत्र का नाम छत्रपति शाहू था। तो संभाजी की सौतेली माँ सायरा सोयराबाई की मंशा अपने पुत्र राजा राम को शिवाजी का उत्तराधिकारी बनाने, लेकिन इस तरह से संबंध भी काफी खराब थे। संभाजी पर विश्वास कम किया करते थे शिवाजी। बाद में वह मुगलों से भी मिल गए थे। हालांकि वह मुगलों के सारे दांव पे सीख करके अंत में उन्हीं पर उन्होंने प्रयोग किया। डेढ़ वर्ष तक वह भागे भागे फिरे और फिर वह जाकर के शिवाजी के ही एक मंत्री के रिश्तेदार के यहाँ डेढ़ साल रुके रहे और फिर वहां पर उन्होंने ब्राह्मण बालक के रूप में जीवन यापन किया, उपनयन संस्कार भी कराया, उन्हें उन, उन्हें संस्कृत भी सिखाई गई। और इसी दौरान उनका जो उनके जो सबसे प्रिय मित्र थे कवि कलश, इनका नाम याद रखिएगा क्योंकि मृत्युदंड भी इन्हीं के साथ इनको भी दिया गया था औरंगजेब के द्वारा। तो इस तरह से जब इनकी इनको क्रोध आता था तो उनके मित्र ही उनके क्रोध को शांत किया करते थे। तो संभाजी अपने पिता शिवाजी के सम्मान में संस्कृत भाषा में बुद्धभूषण लिखी थी, श्रृंगारिका, दो तीन बहुत महत्वपूर्ण किताबें उन्होंने लिखी थी। दो सौ दस से अधिक युद्ध उन्होंने लड़ा था। उनके पराक्रम की वजह से औरंगजेब ने कसम खा लिया था कि जब तक उसको पकड़ नहीं लेंगे तब तक वह की मौत सर पर नहीं चढ़ाएंगे। तो इस तरह से लास्ट में संभाजी को बहुत यातनाएं दी गई, टुकड़े टुकड़े कर दिया गया और भीमा नदी में फेंक दिया गया था। तो इस तरह से उनके साथ बहुत अमानवीय व्यवहार किया गया अंत में। लेकिन कहा जाता है उनके बारे में कि वह बहुत ही शक्तिशाली पंद्रह सौ की सेना को अकेले कवर कर दिया करते थे। इतना उनके पास शौर्य था, इतना पराक्रम था। संभाजी के बारे में एक बहुत रोचक बताऊंगा आपको कहानी कि गणोजी के साथ इनका जब युद्ध हुआ था तो उन्होंने जो है संभाजी के बीच, दोनों के बीच जब युद्ध हुआ तो संभाजी ने कलुषा को जो है गणोजी के ऊपर चढ़ाई करने के लिए भेजा, पर उन्हें वहां से भगा दिया। फिर कलुषा ने संभाजी को बुला लिया। सोचिए 5000 सैनिक थे संभाजी के पास और गणोजी के पास 10,000 सेना थी। तो बल्कि गणोजी ने कहा कि कैसे युद्ध जीतोगे, लेकिन कौन जाने, कहा जाता था कि इनके बारे में कि जब यह युद्ध में आते थे तो रणचंडिका की औलाद के रूप में आ जाते थे और वहां संभा जब हवा में बात करते थे, घोड़े पर बैठकर रणभूमि में जब उतरते थे तो शत्रु भी उनको देखकर मंत्र मुग्ध हो जाया करते थे। तो इस तरह से संभाजी को कैद करना इतना आसान नहीं था, लेकिन लास्ट में संभाजी की स्थिति बहुत ही खराब कर दिया। उनकी जुबान कटवा दी गई, आंखें निकाल ली गई। उन्हें यह भी कहा गया हिंदू धर्म छोड़कर मुस्लिम धर्म ज्वाइन कर लो तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, लेकिन वह जो है और वह शिव भक्त थे। तो इस तरह से संभाजी के बारे में बहुत सारी बातें हैं, ध्यान रखेंगे। इनकी मृत्यु 11 मार्च 1689 को हुई थी। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं, सबसे पहला कमेंट था संदीप यादव का, स्वाति सिंह, रोली सरोज, जेबू निशान अजमेरा, अभिषेक यादव, वर्षा बघेल, विनोद जायसवाल, साई तेजा डुग्गी, आविष्कार, डॉक्टर बी एल देवांगन, सूरज मिश्रा, अक्षय वायकोश, मिली, संजय नेगी, रेणुबाला, नीतीश, प्रभाकर सिंह, स्वागतिका दलाई, सूरज उपाध्याय, मुस्कान हरुण शेख, स्कोर 100, स्वप्निका सिंह, प्रतीक गंदोत्रा, डीएस सतीश कुमार। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। अक्षय बाइकोस जी ने कहा कि Shivaji Maharaj was born on 19 Feb 1630। आप एकदम सही हैं। तो ये जो 19 फरवरी 1630 आप कह रहे हैं, यह पंचांग के मुताबिक शिवाजी का जन्म फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया जो तिथि 1551 शक संवत्सर है। लेकिन अगर बात की जाए द्वितीय तिथि 1549 शक संवत्सर भी मानी जाती है। अंग्रेजी जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है इसके आधार पर माना जाए तो 1627 ही आता है। तो इनके जन्म को लेकर विवाद था, लेकिन बाद में महाराष्ट्र में 1630 को ही मनाया जाता है। आप भी ठीक है, हम भी थोड़ा सा ठीक है। तो आइए पहला प्रश्न देखते हैं। Which bank has enter into a MOU with SINE and IIT Bombay to provide exclusive credit facilities to startup and MSMEs? तो किस बैंक ने स्टार्टअप और MSMEs को विशेष क्रेडिट सुविधाएं प्रदान करने के लिए SINE और IIT Bombay के साथ समझौता किया है या MOU किया है? तो PNB, Indian bank, union bank या Canara bank. And next question है, where are the headquarter of the Indian Bank situated? Indian Bank का मुख्यालय कहां अवस्थित है? मुंबई, जयपुर, चेन्नई, पुणे।
And next question है, मुहिद्दीन यासीन ने हाल ही में प्रधानमंत्री के रूप में पद छोड़ने से इनकार कर दिया, वह किस देश के पीएम हैं? Muhyiddin Yassin has recently refused to step down as prime minister. He is the PM of which country? Thailand, Myanmar, Malaysia, Sri Lanka. And next question है, when was the Accessible India Campaign launch by the prime minister? तो प्रधानमंत्री द्वारा सुगम्य भारत अभियान कब शुरू किया गया था? 2013, 14, 15 and 16। And next question है, who has taken over as the managing director of Life Insurance Corporation of India? Siddharth Mohanty, Mini Ipe, Malini Roy, Nisha Agarwal. And next question है, which Indian American school girl has been named in a list of the world most talented student? Naina Francis, Natasha John, Natasha Perry, Donna Perry. And next question है, which private sector bank has been listed by Reserve Bank of India RBI to act as an agency bank? ये याद रखिएगा, एजेंसी बैंक के रूप में सूचीबद्ध किया है किसे? इंडस इंड बैंक को, एक्सिस बैंक को, एचडीएफसी बैंक को या आईसीआईसीआई बैंक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian female boxer Lovlina Borgohain has won bronze medal in which KG category in Tokyo Olympics? कितने किग्रा वर्ग में कांस्य पदक जीता है? 51 केजी, 59, 69 केजी या 84 केजी। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won the men's single tennis title at the 2020 Tokyo Olympic? यानी पुरुष एकल टेनिस का खिताब किसने जीतकर स्वर्ण पदक जीता? करेन खाचानोव ने, टॉमी हॉस ने, एंडी मुरे ने या अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने। एंड लास्ट क्वेश्चन है, who was the author of Buddha Bhushan? Buddha Bhushan के लेखक कौन थे? शाहजी, संभाजी, शिवाजी या साहू फर्स्ट? तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का भी क्लास आप लोगों को अच्छा लगेगा। और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।